तो चलिए देखते हैं कि Newton's First Law क्या होता है। न्यूटन के फर्स्ट लॉ के अकॉर्डिंग अगर कोई भी ऑब्जेक्ट रेस्ट कंडीशन में है तो वो तब तक रेस्ट कंडीशन में ही रहेगा जब तक कि उस पर कोई एक्सटर्नल फोर्स ना लगाया जाए। या अगर कोई भी ऑब्जेक्ट एक यूनिफॉर्म वेलोसिटी से मूव कर रहा है तो वो उसी वेलोसिटी से एक स्ट्रेट लाइन के ऊपर मूव करता रहेगा जब तक कि उस पर कोई एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई करके उसे रोका ना जाए। यानी कि सिंपली हम कह सकते हैं कि हर एक ऑब्जेक्ट अपनी कंडीशन के चेंज होने का अपोजिशन करता है और जिस कंडीशन में वो होता है उसी कंडीशन में कंटिन्यू बना रहना चाहता है। ऑब्जेक्ट जिस स्टेट में है उसी स्टेट में बने रहने की इस प्रॉपर्टी को हम इनर्शिया कहते हैं। किसी भी ऑब्जेक्ट का इनर्शिया उसके मास के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। इनर्शिया के अपोजिट अगर हमें किसी भी ऑब्जेक्ट की स्टेट चेंज करनी हो तो इसके लिए हमें एक्सटर्नल फोर्स लगाना पड़ता है। अगर कोई भी ऑब्जेक्ट रेस्ट कंडीशन में है और उस पर नेट फोर्स जीरो है तो वो रेस्ट कंडीशन में ही रहेगा, यानी कि वो अपने आप अपनी स्टेट चेंज नहीं कर सकता। लेकिन अगर कोई भी ऑब्जेक्ट एक कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव कर रहा हो और उस पर नेट फोर्स जीरो हो तो वो ऑब्जेक्ट एक कांस्टेंट स्पीड से एक स्ट्रेट लाइन पाथ के ऊपर मूव करता रहेगा, यानी कि वो अपने आप अपनी स्पीड और डायरेक्शन चेंज नहीं कर सकता। हम अपनी डेली लाइफ के अंदर भी Newton's First Law के काफ़ी एग्जाम्पल्स देखते हैं। जैसे आपने देखा होगा कि जब कोई रुकी हुई गाड़ी अचानक से चल पड़ती है तो उसमें बैठे हुए पैसेंजर्स पीछे की ओर झुक जाते हैं। तो इसका रीज़न क्या है? तो देखिए, अगर हम किसी गाड़ी में बैठे हैं और गाड़ी अचानक से चलना स्टार्ट कर देती है तो इससे हमारी बॉडी का जो लोअर पार्ट है वो गाड़ी के साथ में मूव करना स्टार्ट कर देता है। लेकिन हमारी बॉडी का जो अपर पार्ट है वो इनर्शिया की वजह से उसी कंडीशन में यानी कि रेस्ट कंडीशन में बने रहने की कोशिश करता है, जिसकी वजह से हम पीछे की ओर झुक जाते हैं। इसी तरीके से आपने महसूस किया होगा कि जब हम किसी कार या बस के अंदर ट्रेवल कर रहे होते हैं और जब ब्रेक लगाया जाता है तो हम तेज़ी से आगे की ओर झुक जाते हैं। तो ऐसा क्यों होता है? तो इसका रीज़न है कि जब हम कार या बस के अंदर ट्रेवल कर रहे होते हैं तो हमारी स्पीड भी कार या बस की स्पीड के इक्वल होती है। लेकिन जब ब्रेक लगाया जाता है तो कार या बस के साथ में हमारी बॉडी का जो लोअर पार्ट है वो तेज़ी से रुक जाता है और हमारी बॉडी का जो अपर पार्ट है वो इनर्शिया की वजह से अभी भी उसी स्पीड से मूव करने की कोशिश करता है और इसकी वजह से हम तेज़ी से आगे की ओर झुक जाते हैं।